नमस्कार, the Bihar teachers history makers, Mera mobile meri shiksha में आप सबों का स्वागत है। हम बात कर रहे हैं diabetes यानी मधुमेह रोग के बारे में। पिछले वीडियोस में हमने इनके कारण और कुछ लक्षण के बारे में जानकारी प्राप्त की। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि हम मधुमेह से किस प्रकार से बच सकते हैं और किस तरीके के डाइट को फॉलो करके हम आ, अपने diabetes को कंट्रोल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि एक टेस्ट होता है, आपने सुना होगा कि फास्टिंग और पीपी टेस्ट होता है, जिसमें ब्लड टेस्ट होता है। घर पे भी आप इस तरीके की मशीन्स देखते होंगे जो शुगर टेस्ट करने के लिए इस तरीके के स्ट्रिप्स और ये प्रिकर जो होता है, इसकी सहायता से ये आप अपनी उंगली पे प्रिक करेंगे तो ब्लड के ड्रॉप्स आएँगे और उसको आप इस सैंपल स्ट्रिप पे लगा करके इसमें इंसर्ट करके और आपका जो भी diabetes का जितना भी आपके ब्लड में ग्लूकोज़ का लेवल है वो आप चेक कर सकते हैं। अगर फास्टिंग यानी सुबह का अर्ली मॉर्निंग बिना कुछ खाए पिए खाली पेट में जो आप करते हैं और वो अगर 125 से ज़्यादा है तो आपको diabetes है। और पीपी यानी खाने के बाद, खाने के दो घंटे बाद अगर आपने चेक किया है और अगर वो 200 से ज़्यादा है तो इसका मतलब आप डायबिटिक हैं। एक और टेस्ट होता है जो बहुत हाई लेवल के अगर diabetes बहुत ज़्यादा है तो डॉक्टर रिकमेंड करते हैं, उसको कहते हैं H D A one C test. ये अगर 6.5 परसेंट से ज़्यादा होता है तो आप हाई रिस्क पे diabetes के पेशेंट हैं। अब हम देखते हैं कि हम किस प्रकार से इससे बच सकते हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो मैं आपको शुरू से अपने ऑलमोस्ट सारे वीडियोस में बोलती हूँ कि लाइफस्टाइल को चेंज करिए, एक हेल्दी लाइफस्टाइल अपनाइए, एक्सरसाइज करिए। हमारे जो डाइट होती है उसमें सबसे ज़्यादा जो रोल होता है हमारे बॉडी को फिट रहने के लिए 80 परसेंट खान पान यानी 80 प्रतिशत आपका खान पान और 20 परसेंट एक्सरसाइज का है। कुछ लोग जो होते हैं वो कहते हैं कि मैं बहुत जिम करता हूँ, मैं बहुत योगा करता हूँ, बहुत एक्सरसाइज करता हूँ, लेकिन वो सब व्यर्थ है अगर आपका जो खान पान है वो सही नहीं है। तो 80 प्रतिशत यानी 80 परसेंट आपके खान पान पे डिपेंड करता है कि आपके शरीर किस तरीके से है, यानी आपको अपना खान पान सुधारना है। स्पेशली diabetes के केस में मैं बात करूंगी कि बहुत सारी चीज़ें बोलते हैं कि diabetes में नहीं खानी चाहिए, जैसे कि चावल या जितनी भी कार्बोहाइड्रेट वाली चीज़ें होती हैं उन्हें नहीं खाना चाहिए, आलू नहीं खाना चाहिए, बहुत सारी चीज़ें, चीनी, शुगर तो बिल्कुल ही नहीं। जो चीनी हम बाज़ार से ख़रीदते हैं वो तो बिल्कुल ही नहीं, उसके जगह आप कभी कभार गुड़ का सेवन कर सकते हैं, मगर जितना हो सके हम मीठा अवॉइड करेंगे। इसके अलावा हम देखते हैं कि जितनी भी तली भुनी चीज़ें, क्यों? क्योंकि जो diabetes है, शुगर है, ये सब बीमारियाँ हमारे लिवर, हमारे किडनी को बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करती हैं और धीरे धीरे ये हमारे शरीर के अंदर से बहुत सारे ऑर्गन्स को ख़राब करते चले जाते हैं। इसका इफ़ेक्ट आप देखोगे कि जिनको diabetes होता है वो धीरे धीरे उनका शरीर गलने लगता है, उनकी आइज़, उनकी आँखों की रोशनी चली जाती है, सोचने की क्षमता भी धीरे धीरे उनका कंसंट्रेशन लो हो जाता है और भी बहुत सारी मेंटल डिसऑर्डर्स धीरे धीरे होने लगती हैं क्योंकि वो अंदर से वीक नहीं, वीक हैं, चिड़चिड़ापन आ जाता है। तो इसीलिए खान पान को सही रख करके हम अपने diabetes को कंट्रोल में रख सकते हैं। तो जब सब कुछ मना है तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो अच्छी हैं और diabetes कंट्रोल कर सकती हैं, जिनमें सबसे बड़ा रोल है हरे पत्तेदार सब्जियों की। आप ग्रीन वेजिटेबल्स खूब अच्छी मात्रा में खाइए। अनाज भले आप कम खाइए लेकिन ग्रीन वेजिटेबल्स और कुछ फ्रूट्स जैसे सिट्रस फ्रूट जो ज़्यादा मीठे ना हो वैसे फल आप अच्छे मात्रा में खाइए। नारियल पानी और पानी, जी हाँ दोस्तों, मैं ये भी आपको बताती हूँ कि हर वीडियोस में मैं मोस्टली बताती हूँ जितने भी हेल्थ से रिलेटेड है कि आप पानी का सेवन खूब सारा करें। पानी आठ से दस ग्लास तो मिनिमम बोला जाता है कि आठ से दस ग्लास पानी आपको हर दिन पीना ही चाहिए। और पानी पीने के भी बहुत सारे तरीके हैं जिनके जिनको बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर शेयर करूँगी। तो ये सारी चीज़ों को फॉलो करके, और सबसे बड़ी बात कि जो खाना हम खाते हैं उसको हम पांच भागों में बांट लेंगे। पांच भागों में बांट लेंगे, यानी दो बड़े मील्स यानी दोपहर का खाना और जो हम सुबह का नाश्ता करते हैं, ये हैवी होना चाहिए। हैवी मतलब ये नहीं कि बहुत ज़्यादा, मतलब बिग मील्स आपका ब्रेकफास्ट और लंच। इसके बाद आपको जब भी भूख लगती है तो हम डिवाइड कर लेते हैं, यानी दस बजे आपको कुछ खाना है, तीन बजे दोपहर में कुछ खाना है, शाम में कुछ खाना है, तो हम हल्के हल्के स्नैक्स ले सकते हैं, जैसे कुछ नट्स खा सकते हैं, कुछ जूस पी सकते हैं, हम ग्रीन टी पी सकते हैं, ठीक है। और कभी भी स्नैक्स हमें भरपेट नहीं खानी चाहिए, यानी जब भी आपको स्नैक्स खाने का मन हो तो वो आप एक मुट्ठी से ज़्यादा स्नैक्स ना खाएं। इससे क्या होगा, जब आप अपने छोटे-छोटे देर पे आप कुछ-कुछ हल्का-फुल्का खाते हैं तो हमारा जो शरीर है वो अच्छी तरीके से काम करता है, हमारे ऑर्गन्स पे ज़्यादा प्रेशर नहीं पड़ता है, पचाने में भी आसानी होती है। तो दोस्तों ये सब छोटे-छोटे ट्रिक्स हैं, टिप्स हैं जिनको आप फॉलो करें। और हाँ, सबसे बड़ी बात कि जो diabetes के पेशेंट को टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी चाहिए। बोलना आसान है मगर आप इसको फॉलो कर सकते हैं।
आ, क्योंकि सबके ज़िंदगी में टेंशन होती है, तनाव होती है, लेकिन हम उसको कम कर सकते हैं। ख़त्म तो नहीं कहूँगी, लेकिन कम कर सकते हैं। अपने आप को खुश रखिए, मेडिटेट करिए, अच्छे म्यूज़िक सुनिए, योगा करिए और इस तरीके से आप अपनी बहुत सारी बीमारियों को, ना सिर्फ diabetes को, बहुत सारी बीमारियों को दूर भगा सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए ताकि मैक्सिमम लोगों को जानकारी मिल सके और हमारा भारत देश diabetes से मुक्त देश बन सके। धन्यवाद।